नमस्कार दोस्तों, आज हम अध्ययन करेंगे सामान्य मानसिक योग्यता, जिसे इंग्लिश में Logical Reasoning कहते हैं। दोस्तों, रीजनिंग के अंतर्गत तो काफ़ी सारे प्रश्न आते हैं अलग अलग तरीके के, पर आपने गौर करा होगा कि जो कथन से संबंधित जो प्रश्न आते हैं तो वो आप लोग भी उसको हल करते हो, पर आप लोगों को ये नहीं पता होता कि उसमें से निगमन कौन सा है, निष्कर्ष कौन सा है, अभिधारणा है और कारण और क्रियाविधि की संबंधित वाले प्रश्न कौन से हैं। हम करते कुछ हैं पर हम आंसर देने के बाद घर पे जब चेक करते हैं तो वो आंसर गलत निकलता है। सबसे बड़ी हम लोगों की परेशानी जो होती है वो ये होती है कि हमें पता ही नहीं रहता कि ये तार्किक निगमन है या कथन और निष्कर्ष वाले, मतलब इससे संबंधित जिस प्रश्न जो आते हैं वो काफ़ी लोगों को क्लियर ही नहीं होते हैं। इसी तरीके से जो कोचिंग वगैरह में जाते हैं तो वो कोचिंग वाले इन्हीं चीज़ों को क्लियर करने के वो मोटी रकम वसूल करते हैं वो, क्योंकि हम ये जो बच्चे जो घर पे बैठ कर तैयारी करते हैं उनको पता ही नहीं होता कि क्या चीज़ है, ये कथन से संबंधित जो प्रश्न होते हैं वो क्या होते हैं। तो दोस्तों, ये जो कथन ये जो मैंने छः लिए हैं, इसी से संबंधित आपके U P S C, P C S, banks और यू जी सी या कोई भी गवर्नमेंट जॉब में जिस जिसके अंतर्गत कथन से संबंधित जो प्रश्न आते हैं वो आज के बाद आप उसको बड़े ही प्यार से और सबसे पहले आप ये उसको आइडेंटिफाई कर पाओगे, पहचान पाओगे कि वो निगमन या निष्कर्ष और अभिधारणाएं कौन सी है। क्योंकि सबसे पहले आपकी जीत ये हो जाती है कि आप प्रश्न को समझ जाते हो, उसके अंतर्गत फिर आप आंसर निकाल सकते हो। तो दोस्तों, इसके अंतर्गत जो पहले आता है वो है तार्किक निगमन, दूसरा है कथन और निष्कर्ष, और तीसरा कथन और अभिधारणाएं, चौथा अभिकथन और कारण, पांचवा कथन क्रियाविधि और छठा है न्याय वाक्य। तो दोस्तों, हम पहले करते हैं निगमन, तार्किक निगमन। दोस्तों, तार्किक निगमन के पांच प्रकार होते हैं। पहला प्रकार होता है यदि ए घटित होता है तो बी घटित होगा। दोस्तों, इस प्रश्न के अंतर्गत क्या है कि आपके प्रश्न के अंदर उसमें ये कहा गया होगा कि नीचे दिए गए जो कथन है उसके अंतर्गत पहले कथन से संबंधित दूसरे कथन से संबंध को दर्शाते हुए उचित कथन को आंसर दीजिए। तो उसके अंदर ये होता है कि जैसे कि ए घटित होगा तो बी घटित होगा। जैसे कि अगर मैं फिल्म देखने जाता हूँ तो मैं खुश होता हूँ, इसमें मेरे इसमें पहला पहली घटना कौन सी कि मैं फिल्म देखने जाता हूँ तो मैं खुश होता हूँ। दूसरी दूसरी घटना क्या हुई कि मैं खुश होता हूँ।
तो पहली घटना क्या हुई कि फिल्म देखना, और दूसरी खुश होना, कि अगर जब तक मैं फिल्म नहीं देखूंगा तो मैं खुश नहीं होऊंगा मैं। और इसी तरीके से है दूसरी है, यदि ए घटित होता है तभी बी घटित होगा। प्रश्न के अंदर ये दिया गया होगा, जैसे कि यदि केवल सौरव गांगुली मैच खेलता है तो वह सैकड़ा बनाएगा। तो यानी कि पहली घटना क्या हुई कि सौरव मैच खेलता है तो वो सैकड़ा बनाता है। तो पहली घटना क्या हुई, मै, मैच खेलना, और दूसरी घटना क्या हुई, सैकड़ा बनाना। अगर वो मैच नहीं खेलेगा, इसमें ये बताया गया ना कि यदि ए घटित होता है तभी बी घटित होगा। यदि सौरव गांगुली है, अगर वो मैच नहीं खेलेंगे तो सिंपल सी बात है बी घटित नहीं होगा, यानी कि उसके हंड्रेड सौ सैकड़ा रन वो बनेगा नहीं। तो यानी कि अगर वो बी वो मैच खेलेगा तो हंड्रेड परसेंट हम क्या बोल सकते हैं कि हम अगर उसमें ये उसमें ये लिखा होगा कि सौरव गांगुली ने हंड्रेड सौ रन बनाए, तो आप क्या बोल सकते हो उसके बाद कि उसने मैच खेला होगा। तो ये जो दो कथन होंगे, हम आगे इसको प्रश्नों को भी देखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। और इसके अंदर ती, इसके अंदर तीसरा जो आता है वो होता है यदि ए घटित होता है तो बी घटित नहीं होता है। अब देखिए इन दोनों दोनों से अलग ये तीसरा है। इसमें क्या पूछा है, बताया गया है, इसका जो है ये है कि यदि ए घटित होता है तो बी घटित नहीं होता है। तो उसके अंतर्गत ये है कि जैसे कि आप ले लीजिए जो टेनिस प्लेयर है मार्टिना, अगर वो अच्छा खेलती है तो सानिया मिर्ज़ा अच्छा नहीं खेलेगी, क्योंकि देखिए पहला जो है ए ए घटित होता है तो बी घटित नहीं होगा। ए घटना में कथन है कि यदि यदि मार्टिना जो टेनिस प्लेयर है अच्छा खेलती है तो सानिया नहीं जीतेगी। दोस्तों अब देखिए इसको मैच करिए, ए घटित होता है, ए घटित यानी कि मार्टिना अच्छा खेलती है। सिंपल सी बात है भाई, दो लोग अगर गेम में खेल रहे हैं, टेनिस खेल रहे हैं, अगर मार्टिना अच्छा खेल जाती है, अच्छे स्कोर बना लेती है, तो फिर उसका असर क्या होगा, सानिया नहीं जीतेगी, सानिया हारेगी। बी घटी घटना घटी ना, ए ए ए हो गया अच्छा खेल गई, बी घटना तो नहीं होगी, अब कि सानिया नहीं जीतेगी। अब अगर मार्टिना भी अच्छा खेलती है, सानिया भी अच्छा खेलती है, दोनों तो जीत नहीं सकते ना, तो इसका ये मतलब था। और चलते हैं चौथा है, यदि ए घटित नहीं होता तो बी घटित होगा। ये इन इन सबसे अलग है। इसके अंतर्गत क्या है कि यदि इसका आप ये ले लीजिए, एक इसका इसका एक एग्जाम्पल मैं बताऊं कि यदि आनंद नहीं आता है तो क्या कुछ भी ले लीजिए, अकबर, इसमें अकबर आएगा। अब देखिए इसमें क्या ये बताया गया है, यदि आनंद नहीं आता है तो अकबर आएगा, यदि ए घटना नहीं होती है तो बी घटित होगा। इसमें इसमें ये बताया गया कि अगर आनंद नहीं आता है तो अकबर आएगा। तो इसमें ये मतलब आपको बताया गया यदि अकबर आता है तो आनंद नहीं आएगा। अगर बी घट जाती है तो ए घटित नहीं होगी, और अगर ए घटित नहीं होती तो बी घटित होगी। अगर अकबर आ गया तो सिंपल सी बात है भाई आनंद नहीं आएगा। या समझ लीजिए कि एक एक ले एक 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 व्यक्ति की खड़े होने की जगह है, अगर उस जगह पे अकबर खड़ा हो जाता है तो सिंपल सी बात है आनंद नहीं खड़ा हो पाएगा, और अगर आनंद खड़ा हो जाता है तो अकबर नहीं हो पाएगा। पांचवा देखते हैं, या तो ए या बी घटित होगा, यानी कि अब ये इन चारों से अलग है, या तो ए घटित होगा या तो बी घटित होगा। अब इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं, आपको मैं एक प्रश्न करके दिखाता हूँ। मैं इसी तरीके के प्रश्न भी आएंगे, मैं आपको प्रश्न की भी प्रैक्टिस करवाऊंगा। सबसे पहले आप जो है ना प्रकार को समझ लीजिए, आप अंतर पता चल जाएगा। आप एक प्रश्न बना लेते हैं कि कि शाहरुख शाहरुख या तो एक खलनायक है, खलनायक के रूप में खलनायक के रूप में अभिनय करता है, या वह या वो एक नायक के रूप में अभिनय करता है। अब देखिए या तो ए घटित होगा या बी घटित होगा। इसमें क्या मैंने क्वेश्चन बनाया, शाहरुख या तो एक खलनायक के रूप में अभिनय करता है या वो नायक के रूप में करता है। तो इसमें क्या प्रश्न बन सकता है आपका, इसमें ये पूछा जाएगा कि इसमें ऑप्शन आपको दे सकते हैं कि केवल सी, डी या या केवल बी ए और C C D and B A और डी में आ जाएगा। ये तो ये तो सभी में आते हैं, इनमें से कोई नहीं। अब देखिए मैच करते हैं, हम इसको बनाते हैं सी डी, यानी कि शाहरुख खान अभिनय करता है या नहीं करता है। तो दोस्तों इसका इसमें आप इसको मैच करिए इससे, या तो ए घटित होगा या बी घटित होगा। अगर शाहरुख खलनायक का रोल करता है तो सिंपल सी बात है वो नायक नहीं बन सकता, और अगर नायक बनता है तो वह खलनायक का रोल नहीं कर सकता। तो जब इस तरह के जब ऑप्शन आएंगे कि इसमें प्रश्न इस तरीके से बन सकते हैं कि शाह शाहरुख एक बन जाएगा कि शाहरुख एक नायक है, दूसरा शाहरुख एक खलनायक है, तीसरा शाहरुख अभिनय नहीं करता है। दो दो आपके प्रश्न आएंगे नेगेटिव में, नहीं में, और दो और दो आएंगे हाँ में। इसी में से आपको छांटना होगा और इसको आप मैच करोगे कि ए घटित होता है या बी घटित होता है, तो आप उस पर आंसर कर कर देंगे जिसके अंदर ये लिखा होगा कि भाई, जिसमें सिर्फ एक ही लिखा होगा कि शाहरुख सिर्फ नायक नायक है, और जिसमें या जिसमें लिखा होगा, क्योंकि उन दोनों जिस इसके अंदर आपको बस ये दिखाना है, एक हाँ चुनना है और एक ना चुनना है, क्योंकि आपको दोनों हाँ नहीं ले सकते और दोनों ना नहीं ले सकते। इसका सिंपल सा मेथड ये है दोस्तों। उसके हम प्रश्नों को प्रैक्टिस करें, इससे आपको और जल्दी समझ में आएगा। तो दोस्तों ये है एक प्रश्न तार्किक निगमन का। अब दोस्तों अब हमें प्रश्न को पहचानने के जो एक गुण है वो सीखते हैं कि हमें प्रश्न के अंदर पहचानना कैसे है, कैसे पता करें कि ये निष्कर्ष है, अभिधारणा है या विधि है या न्याय विधि है। सबसे पहले आप प्रश्न को पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा कि इसमें निकालना क्या है। जैसे कि प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न में एक मुख्य कथन के बाद चार ए बी सी डी दिए गए हैं। कथन के उस व्यवस्थित युग्म का चयन करें जहां दूसरी कथन पहले कथन का संकेत देता हो और दोनों कथन मुख्य कथन के साथ तार्किक रूप से संगत हो। यानी कि जो ये कथन दी गई है, इन दो ये इस कथन को आप दो पार्ट समझ लीजिए। यहाँ जो कोमा दिया गया है ये पहला पार्ट हो गया और कोमे के बाद जो जो लिखा गया है वो दूसरा पार्ट हो गया। अब इन दोनों के अंदर ये एक दूसरे को किस तरीके से से संबंधित हैं कि अगर इन दोनों का हम तर्क निकालें तो इनमें से कौन से दो ऑप्शन बनते हैं। इसके ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी। अब देखते हैं कथन क्या है, एक व्यक्ति प्रत्येक बार एक चॉकलेट प्राप्त करता है जब वह रेस्टोरेंट जाता है। यानी कि क्या हमने जो प्रकार पढ़े थे कि यानी कि पहली घटना क्या हो रही है कि वो चॉकलेट प्राप्त करता है जब वह रेस्टोरेंट जाता है। तो इस आंसर हमेशा ना दोस्तों इसके ऑप्शन जो होते हैं ना उसी के अंतर्गत आप निकाला करिए, ठीक है। अब देखते हैं सी ए, सी कौन सा है, ये मैं रेस्टोरेंट नहीं गया था, ठीक है।
और ए कौन सा है, मैंने एक चॉकलेट प्राप्त की थी, पर इसमें तो इसमें तो नहीं है ना, इसमें इसमें क्या बोल रहा है, एक व्यक्ति प्रत्येक बार एक चॉकलेट प्राप्त करता है जब वो रेस्टोरेंट जाता है, यानी कि अगर वो अगर वो मैं कहूँगा कि वो रेस्टोरेंट गया तो हम क्या बोलेंगे, वो पक्का वो एक चॉकलेट लेके आया हुआ। कभी कभार हम कह देते हैं ना कि किसी दोस्त, भाई, भतीजा, छोटे बच्चे, उसका मुंह लाल होता है तो हम कहते हैं पक्का पिट के आ रहा होगा किसी से, तो इसी यही है। अगर वो कहता है कि भाई कोई किसी बंदे के ऊपर लेबल लगा रहता है कि कि वो हंड्रेड परसेंट रेस्टोरेंट गया होगा तो वो चॉकलेट लेके आ गया। अब पर जो पहला सी है, सी मैं रेस्टोरेंट नहीं गया था, नहीं गया था तो उसका मतलब मैंने एक चॉकलेट प्राप्त कर थी, ये गलत है क्योंकि इसमें बता रहे हैं ना कि जब वो जाता है तो चॉकलेट प्राप्त करता है। अब इसी तरीके से देखते हैं बी, मैंने एक चॉकलेट प्राप्त नहीं की थी, नहीं की थी, ठीक है। डी कौन सा है, मैं रेस्टोरेंट गया था, ये भी नहीं मैच करता। एलिमिनेशन से खेलेंगे आप तो बहुत जल्दी आंसर के पास पहुंचेंगे। फिर देखते हैं डी ए, मैं डी मैं रेस्टोरेंट गया था, अच्छा वो रेस्टोरेंट गया था तो आप आपको पता चल गया होगा मैंने एक चॉकलेट प्राप्त कर दी, बिल्कुल तर्क निकल रहा है, तो ये हो सकता है क्योंकि अभी एक बाकी है। ए मैंने एक चॉकलेट प्राप्त की थी, ठीक है, हम बोल सकते हैं कि भाई उसने चॉकलेट प्राप्त करी थी। और सी मैं रेस्टोरेंट नहीं गया था, ये तो हो नहीं सकता क्योंकि कथन में हमें तर्क निकालना है दोनों का, तो ये हो गया आपका गलत आंसर, ये रहा। इसी तरीके से हम दूसरा देखते हैं, जब कभी मैं एक फूल प्राप्त करता हूँ मुझे प्रेम का अनुभव होता है। आइए देखिए ऑप्शन के हिसाब से चलते हैं। दोस्तों प्रिंट थोड़ा ब्लैक कलर का हो गया है, फिर भी कोशिश करना कि आपको नजर आ जाए। पहला ऑप्शन है डी ए, इसमें देखिए जब कभी मैं एक फूल प्राप्त करता हूँ मुझे प्रेम का अनुभव होता है, यानी कि हम अगर कोई बंदा है वो कह रहा है कि मुझे प्रेम का अनुभव हो रहा है तो वो पक्का उसको उसके पास फूल है या उसको फूल कहीं से मिला है क्योंकि किसी ने दिया होगा भाई, चाहे किसी लड़के या लड़की ने, या कोई भी हो सकता है। तो ऑप्शन क्या है डी, पहले लेते हैं मुझे प्रेम का अनुभव नहीं हुआ, नहीं हुआ पर ऊपर क्या बता रहा है, अगर उसको प्रेम का अनुभव नहीं हुआ तो उसको फूल नहीं मिला होगा, पर ए मैंने एक फूल प्राप्त किया, तो ये हो गया आपका क्रॉस, ख़त्म करो। अब चलते हैं बी, मुझे प्रेम का अनुभव हुआ था, ठीक है प्रेम का अनुभव हुआ था। सी मैंने एक फूल प्राप्त नहीं किया गया था, मैच हो रहा है आपका, नहीं हो रहा ना, गलत। अब देखते हैं तीसरा सी, मैंने एक फूल प्राप्त नहीं किया था, ठीक है अगर वो फूल प्राप्त नहीं कर रहा तो उसको नहीं हो सकता, तो आपका ये होगा कि सी मैंने एक फूल प्राप्त नहीं किया था, डी मुझे प्रेम का अनुभव नहीं हुआ था, पर ऊपर में क्या बता रहा है वो, मुझे प्रेम उसको अनुभव हुआ था।
और इसमें देखते हैं ये भी हो सकता है। और डी, मुझे प्रेम का अनुभव नहीं हुआ था। और सी, मैंने एक फूल प्राप्त नहीं किया गया था। ये बिल्कुल मैच कर रहा है, क्योंकि पहले जो दूसरा कथन है मुझे प्रेम का अनुभव नहीं हुआ हुआ था होता है, तो दूसरा कथन ये हो गया, दूसरे से पहला मैच करना है हमें। और सी कौन सा है, मैंने फूल प्राप्त नहीं किया था। दोनों में नहीं नहीं है, दोनों मैच कर रहे हैं ना। ऊपर वाले में ये है बताता है कि फूल प्राप्त करा था तब उसे प्रेम का अनुभव हुआ था, पर ये दोनों मैच कर रहे हैं, इससे इसको बनाया गया है, इससे इसका तर्क निकाला गया, तो ये दोनों मैच कर रहे हैं कि मुझे प्रेम का अनुभव नहीं हुआ था, नहीं हुआ था ना, तो उसका मतलब उसके पास फूल नहीं था। तो ये आपका आंसर हो जाएगा और ये हो जाएगा कट। इसी तरीके से हम तीसरा देखते हैं, मैं हर बार एक कैप पहनता हूँ जब मैं खेलता हूँ। अब देखते हैं बी सी, बी कौन सा, मैं नहीं खेलता था, तो इसका मतलब है इसमें क्या बताया कि जब मैं हर बार एक कैप पहनता हूँ जब मैं खेलता हूँ, यानी कि जब बंदा वो खेलता है तो यानी हंड्रेड परसेंट वो कैप पहनता है, क्योंकि हर बार लिखा हुआ है। तो देखते हैं बी, मैं नहीं खेलता था, यानी नहीं खेला था, तो सी मैंने क्या कैप पहनी थी, नहीं मैच हो रहा, काट दो। सी ए, मैंने कैप पहनी थी, उसने कैप पहनी थी, और ये क्या ले, मैंने एक मैंने एक कैप पहनी थी तो मैं मैंने खेल खेला था, तो ये आपका सी ये हो सकता है। डी बी, डी बी ये आपका होगा मैंने एक कैप नहीं पहनी थी, और बी मैं नहीं खेला था, बंदे ने कैप पहनी हुई है पर वो नहीं खेल रहा है, ये भी गलत, मैच नहीं हो रहा, तो ये आपका कट हो जाएगा। इसी तरीके से ये आपका ए डी, मैंने कैप खेल मैं मैं खेला था, मैंने कैप नहीं पहनी थी, यानी कि वो खेल रहा भी है और कैप नहीं पहनी, पर ऊपर हमारे कथन में क्या था, मैं हर बार कैप पहनता हूँ जब मैं खेलता हूँ, इससे मैच हो रहा है, मैं खेला था पर कैप नहीं पहनी थी, तो ये आपका गलत और आपका आंसर ये हो जाएगा। इसी तरीके से चौथा देखते हैं दोस्तों प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि वो हमें ख़त्म करना है, ये आपको बस समझ में आ जाएगा। सबसे पहले आप ये जब तर्क पहचान जाओगे ना प्रश्न के अंदर, तो उसको आप पता चल जाएगा, इसी तरीके से करना है। चौथा ये आपका, मैं हर बार खुशी अनुभव करता हूँ जब मैं कोई नई चीज़ खोजता हूँ। तो देखते हैं जब वो खुशी महसूस करता है जब वो नई चीज़ खोजता है। बी सी, मैं मैंने एक नई खोज देखी, अच्छा उसने एक नई खोज देखी। सी, मैंने खुशी अनुभव की थी, तो ये ये हो सकता है।
और ये उसके चाहे हो सकता है ये, और ये क्योंकि दोनों मैच कर रहे हैं ना कि जब ये ये व्यक्ति हर बार खुशी अनुभव करता है जब कोई नई चीज़ खोजता है। बी मैंने एक नई खोज देखी, तो सीधी सी बात है वो अनु खुश अनुभव होगा, ये हो सकता है मैच कर रहा है, दोनों के तर्क से निकल रहा है। बी ए डी ए मैंने एक नई मैंने एक नई खोज नहीं देखी। डी मैंने खुशी का अनुभव नहीं किया था। इसमें ये है पर दो ये पॉजिटिव में और ये नेगेटिव में बता रहा है, तो ये गलत होगा। और ये है डी बी, इसमें देखते हैं डी मैंने खुशी अनुभव नहीं की थी, नहीं की थी। बी मैंने खोज देखी थी, ये तो बिल्कुल ही गलत हो रहा है, मैच नहीं कर रहा। सी मैंने खुशी अनुभव की थी, ठीक है। डी मैंने अनुभव नहीं किया था, ये दोनों से मैच नहीं कर रहा है, तो ये गलत, आपका आंसर ये हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें से सिंपल सा ये है कि आपको इन कथन में से ये इस पहले पार्ट से दूसरे पार्ट को एक दूसरे से मिलाना है और प्रश्न को उसी चीज़ में ढूंढना है और ऑप्शन में टिक कर देना है। तो ये आपका तार्किक निगमन का आपका बड़े प्यार से सॉल्व हो जाएगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा पाँच या दस प्रैक्टिस कर लेंगे अपने एग्ज़ाम से पहले, तो आप कोई भी एग्ज़ाम हो उसको बड़े प्यार से कर कर सकेंगे। आगे देखते हैं हम आपका अगला कौन सा था।